Welcome to next lecture right यहाँ पे हमने अगले लेक्चर में देखा increasing ऑर्डर और decreasing ऑर्डर तो वो नंबर्स आपको वन बाय वन आगे बढ़ना मतलब वो नंबर्स आपको जो दिए गए थे वो सीरियल नंबर थे राइट जैसे कि फिफ्टी सिक्स है तो fifty seven fifty eight fifty nine इस टाइप से आपको तो increasing और डिक्रीजिंग पता चल गया। लेकिन अगर आपको इस टाइप के नंबर्स आते हैं उसमें भी आपको अरेंज करना होता है वो आपको मैं यहाँ पे समझाती हूँ राइट increasing ऑर्डर को हम असेंडिंग ऑर्डर से, से भी पहचानते हैं और decreasing ऑर्डर को हम डिसेंडिंग ऑर्डर से भी पहचानते हैं राइट तो यहाँ पे हमें क्या करना है? असेंडिंग ऑर्डर मतलब पहले छोटा फिर थो, उससे थोड़ा छो, थोड़ा बड़ा फिर उससे बहुत बड़ा और उससे बड़ा और उससे बड़ा राइट हमें वन बाय वन स्टेप को आगे बढ़ना है। देखते हैं हम यहाँ पे। पहले इसमें आपको असेंडिंग ऑर्डर में क्या करना है? सबसे जो छोटा नंबर होता है उसको चुन के यहाँ पे रख देना है राइट तो देखिए यहाँ पे seventy five sixty two eighty three fifty nine and sixty six तो इन सब में सबसे पहले नंबर कौन सा आता है? तो कि fifty nine right fifty nine number है वो हम यहाँ पे लिखेंगे, वो सबसे छोटा है। फिर उससे हम आगे आगे जाए, थोड़ा स्टेप्स आगे बढ़े तो उससे बाद आएगा सिक्सटी टू राइट then उसके बाद आएगा सिक्सटी सिक्स अब फाइव की लाइन कंप्लीट हो गई, सिक्स की लाइन का जो नंबर था वो भी कंप्लीट हो गया। अब सिक्स के बाद किसकी नंबर की लाइन आती है? तो कि सेवन नंबर की। तो सेवन नंबर में कितने नंबर है सेवन नंबर की लाइन में? तो कि seventy five one and only है, राइट? एक ही है, सेवेंटी फाइव। और उससे बड़ा कौन सा नंबर है? तो के एटी थ्री। तो इस टाइप से हमें अरेंज करना होता है। आपको इस टाइप के इधर उधर के बहुत सारे नंबर मीन्स के फाइव नंबर्स दिए जाते हैं, उसको आपको असेंडिंग ऑर्डर में मैच रखना है, राइट? तो आप इसको इस टाइप से इस कर सकते हैं। नेक्स्ट देखते हैं 89, 92, 79, 60, 60 एंड 55। पहले हमें बिल्कुल ध्यान से देखना है कि सबसे छोटा नंबर, राइट, वो कौन सा है, वो हमें इसमें से ढूंढना है। मतलब सबसे पहले नंबर कौन सा आता है, जैसे कि हम वन से हंड्रेड नंबर बोलते हैं तो उसमें इन सब नंबर्स में सबसे पहले नंबर कौन सा आता है, तो कि फाइव की लाइन का है। फाइव से बड़ा कोई नंबर, फाइव से छोटा कोई नंबर नहीं है, राइट। फिफ्टी फाइव का नंबर पहले आएगा अगर हम वन से हंड्रेड तक बोलेंगे तो। तो फिफ्टी फाइव है वो, इसको हम यहाँ पे रखेंगे।
फिर फिफ्टी फाइव के बाद सिक्स की लाइन स्टार्ट होगी तो ये वाला सिक्स ज़ीरो सिक्सटी यहाँ पे रखेंगे। Then seven की लाइन आएगी तो ये सेवेंटी नाइन को सेवेंटी नाइन लिखेंगे। Then eight की लाइन आएगी तो एटी नाइन नंबर और बाद में नाइन्टी टू मतलब ये सबसे बड़ा नंबर। वन वन स्टेप आपको आगे बढ़ना है मतलब उससे छोटा, फिर बड़ा, फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा। इस टाइप से हमें ये आपको ऑर्डर में आपको अरेंज करना है, ओके? अब यहाँ पे है thirty four, forty five, seventy two, twenty two and sixteen. तो ये वन टू हंड्रेड नंबर में पहले हम नंबर्स बोलना स्टार्ट करते हैं, one two three four five six seven, ऐसे भी आप मन में बोल सकते हो, राइट? तो भी आपको पता चल जाएगा कि सबसे छोटा नंबर कौन सा है, smallest number is sixteen, right? यहाँ पे आंसर लिखते हैं smallest number is sixteen, then उससे थोड़ा बड़ा, तो सिक्सटीन के बाद ट्वेंटी की लाइन आएगी, राइट? पहले देखो वन टू थ्री की लाइन आती है, फिर इलेवन की लाइन आती है, फिर टू ट्वेंटी की लाइन आती है, तो two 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 twenty two है वो उससे थोड़ा बड़ा है। फिर उससे आगे हम जाए तो थ्री की लाइन आती है, राइट? तो थर्टी फोर, और उससे आगे जाए तो फोर की लाइन आएगी, फोर्टी फाइव, और उससे लास्ट में जो एक एक ही बच गया वो है सेवेंटी टू, मतलब ये सबसे नंबर बड़ा है, छोटा बड़ा बड़ा और बड़ा और उससे बड़ा, राइट? एक और करते हैं। <coughs> यहाँ पे आपको क्या करना है, पहले सबसे छोटा नंबर लेना है, तो ये है एट नंबर है वो स्मॉलेस्ट नंबर, फिर आएगी एट वन वंस की लाइन फिनिश हो जाएगी, फिर टेंस की लाइन आएगी ना, तो टेन की लाइन आएगी, मतलब इलेवन वाली लाइन, तो वन टू ट्वेल्व, फिर ट्वेंटी की लाइन आएगी, तो ट्वेंटी की लाइन में कोई नंबर है, yes, two nine twenty nine, फिर थ्री जीरो थर्टी की लाइन आएगी तो थर्टी टू, और लास्ट में फोर्टी थ्री। तो इस टाइप से आपको असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करना है। असेंडिंग ऑर्डर में आपको याद रखना है, पहले छोटा फिर उससे बड़ा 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 बड़ा, राइट? स्मॉल टू बिग में जाना है, राइट? पहले उस आपको क्या करना है, इस नंबर में सबसे पहले सबसे स्मॉल नंबर ढूंढना है, फिर स्मॉल टू बिग नंबर आगे आगे बढ़ते जाना है। अब हो गया हमारा डिसेंडिंग ऑर्डर, मतलब हम इसे डिसेंडिंग ऑर्डर और decreasing ऑर्डर से भी जानते हैं। तो डिसेंडिंग ऑर्डर में आपको क्या करना है, असेंडिंग ऑर्डर का उल्टा, मतलब पहले आपको क्या ढूंढना है तो कि सबसे biggest number right biggest number इसमें कौन से है, कौन सा है, वो हमें ढूंढना है। तो 85 बड़ा है, नहीं, उससे बड़ा कौन सा है? 98 तो यहाँ पे फ़र्स्ट हम लिखेंगे 98 अब क्या करना है? हम एक एक स्टेप नीचे उतर रहे हैं राइट तो उससे थोड़ा छोटा ढूंढना है राइट तो 90 की लाइन आ जाती है, फिर हम बैकवर्ड काउंटिंग में कहाँ पे आएँगे? आपको बैकवर्ड काउंटिंग बोलना होगा 100, 99, 98, 97 इस टाइप से आप नंबर बोलोगे तो उसमें पहले आपको 85 आएगा राइट 90 की लाइन के बाद 8 की लाइन आएगी then 72 की लाइन आएगी 72 नंबर है वो उससे थोड़ा छोटा है। फिर आएगी सिक्स की लाइन तो 69 और फिर 53 राइट एक और देखते हैं। तो पहले तो हमें इसमें क्या करना है? बिगेस्ट नंबर को ढूंढना है। तो which is the number of biggest number तो 89 राइट इससे बड़ा कोई नंबर नहीं है। देखो 70 से बड़ा भी 89 है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे 89 अब बैकवर्ड काउंटिंग में एक 89 से एक नंबर स्मॉल एक नंबर मतलब एक स्टेप स्मॉल इससे थोड़ा छोटा। तो सेवन ज़ीरो सेवेंटी फिर सिक्स की लाइन आएगी सिक्सटी टू फिर आएगा थर्टी की लाइन राइट फिर फाइव की लाइन नहीं है फोर की लाइन नहीं है, लेकिन थ्री की लाइन है तो थर्टी फोर और लास्ट में हमारा वन नाइन नाइनटीन। जैसे हमने यहाँ में स्मॉल टू बिग में गए, यहाँ पे बिग टू स्मॉल में जाना है। यहाँ पे हमें क्या करना है, पहले बिगेस्ट नंबर, फिर उससे छोटा छोटा छोटा, फिर स्मॉलर नंबर में आना है, राइट। यहाँ पे आपको क्या करना है, असेंडिंग ऑर्डर में स्मॉल टू बिग और डिसेंडिंग ऑर्डर में बिग टू स्मॉल। ये लास्ट वन देखते हैं। यहाँ पे हमें बिगेस्ट नंबर ढूंढना है तो फर्स्ट बिगेस्ट नंबर आएगा forty nine, right. Forty nine है वो सबसे बिगेस्ट नंबर है। फिर आएगा three nine thirty nine, four की लाइन के बाद थ्री की लाइन आती है, फिर आती है टू की लाइन ट्वेंटी फाइव, वन की line one eight eighteen and then last में फाइव। तो इस टाइप से हमारा असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर का आज मैंने आपको समझा दिया। नेक्स्ट लेक्चर में मैं एक और पॉइंट आपको कराऊंगी जो आपकी बुक में नहीं है लेकिन आपको जानना जरूरी है, तो वो नेक्स्ट लेक्चर में हम नया कुछ सीखेंगे। Okay, till then bye bye, have a nice day.